कसम खोदा की मुझे ऐसा प्यार मिलता है तुम्हार शहर में दिल को करार मिलता है बुलावा आया है चल अब वही पे चलते हैं बुलावा आया है चल अब वही पे चलते हैं नसीब वालों को पागल बिहार मिलता है बहुत बहुत शुक्रियाँ मैं बिहार वालों के हवाले से क्या कहाँ जो किसी नहीं किया वो बिहार वालों ने कर दिखाया और इम्शालाह आने वाले वक्त में भी बिहार वाले ही वो सब तरके दिखाएंगे और पढ़ते हूं कसम खोदा की मुझे ऐसा प्यार मिलता है एक दिन ऐसा काम कर देंगे तेरा दुनिया में नाम कर देंगे एक दिन ऐसा काम कर देंगे तेरा दुनिया में नाम कर देंगे हम भी हारी है हमसे मत उलजो हम भी हारी है हमसे मत उलजो बरना जीना हराम कर देंगे बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं और मैं चार मिस्रे आप तक पहुचाता ही हूँ वो दिवाना कमाल करता है अच्छा मैं आज पहरी बार देख रहे हूँ यह दर्बंगा के लोग है यहां के लोग कुछ भी कर सकते हैं रात का टाइम है और काला चश्मा लगा के करता है अपनी आखों को लाल करता है हो दिवाना कमाल करता है अपनी आखों को लाल करता है खुद की परवान नहीं है उसको पर मेरा कितना खयाल करता है मेरा कितना खयाल करता है बहुत बहुत शुकरिया बहुत अच्छा सुन रहे हैं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आए मैं गजल का और दो दो शेर पढ़ती हो इंशाल्ला अरे वो सब पुराना हो गया मैं नहीं नहीं सुना रही हूँ मेरे हम दम मेरे दिलदार भी बात की है वाँ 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 अच्छा ये आगे वाले चच्छा इतना अच्छा सुन रहे हैं इन्हें पता नहीं कि ये मुशाला यूटूप जाएगा तो भाबी भी सुनेंगे मेरे हम दम मेरे दिलदार अभी बात की है मेरे हम दम मेरे दिलदार अभी बात की है मेरे इस दिल में तिरा प्यार अभी बाकी है अभी बात की है बहुत बहुत शुपिया और मैं एक बात बताओं आज की इस मुशायरे में मनसूर भाई नी तना अच्छा मुशायरा सजाया था हाला कि बड़े-बड़े शोरा दाइस के थे उन्हें उनका ये हग बनता था कि वो लाश्ट में पढ़ें हम जैसे जूनियर शायर पहले पढ़ते वो सेनियर थे बाद में पढ़ते कोई बात न मस्तिपूर से भी लोग यहां पर तश्रीफ फर्मा हैं मैं पढ़ती हूँ जितना जाना है बलंदी पे चला जा लेकिन क्या बात है क्या बात है बात बात जितना जाना है बलंदी पे चला जा लेकिन चला जा लेकिन जितना जाना है बलंदी पे चला जा लेकिन याद रखना मेरी रफ़तार अभी बाकी है याद रखना मेरी रफ़तार अभी बाकी है अभी बाकी है मेरे इस दिल में तिरा प्यार अभी बाकी है मेरे इस दिल में तेरा प्याँ देखिये तो मेरे हम दम मेरे दिल डार अभी बाकी है बहुत बहुत शुक्रिया जितना जाना है बलंदी पे चला जा लेकिन वाह वाह जितना जाना है बलंदी पे चला जा लेकिन याद रखना मेरे रफ़तार भी बाकी है बहुत बहुत शुक्रिया और इस गजल में अल्ला ने एक ऐसा शेर कहल वाया मैं आप तक पहुचाती हूँ अवरतों पर सदा इल्जाम लगाने वालों अवरतों पर सदा इल्जाम लगाने वालों अवरतों पर सदा इल्जाम लगाने वालों फात्मा जहरा का किरदार भी बाकी है बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा सुन रहे हैं मैं आए मैं हां मैं सब पढ़ूंगी मैं पढ़ती हूँ आए मैं गजल के मतला दो तिन शेर और आप तक पहुचाती हूँ रोज तेरा सताना चलेगा नहीं दरवंगा वालों आप मुझे बताएं रोज तेरा सताना चलेगा नहीं खाब में आन जाना चलेगा नहीं बहुत बहुत शुक्रिया शेर मुलाज़ा फर्माएं बजम में प्यार का बजम में प्यार का तू भी इज़ार के बजम में प्यार का तू भी इज़ार के तेरा कोई बहाना चलेगा नहीं खाब में आन जाना चलेगा नहीं अच्छा वहाँ जो चश्मा लगा के कुछ लोग बैठे हुए मैं उनकी हवाले से पढ़ती हो गुफ तो गू तेरी नजरों से करती हुँ मैं गुफ तो गू तेरी नजरों से करती हुँ मैं तेरा नजर जुका ना चलेगा नहीं खाब में आन जाना चलेगा नहीं बहुत अच्छे बहुत अखरी मक्ता मुलाजब फर्माएं चांदनी ने कहा ए मेरे चांद सुनौ आरी क्या बात है क्या भी इत्रा वाई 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 चांदनी ने कहा ए मेरे चांद सुनौ रोज छट पे बुला ना चलेगा नहीं रोज छट पे बुला ना चलेगा नहीं खावों में आना जाना चलेगा नहीं बहुत बहुत शुक्रिया और मैं चार्ज मिसरे आप तक पहुचाती हो जी मैं चार्ज मिसरे बिल्कुल नया आप तक पहुचाती हो तुमको राहत मिलेगी यकीनन उधर तुमको राहत मिलेगी यकीनन अपने लहजां बदल करके देखो तुमको राहत मिलेगी यकीनन तुमको राहत मिलेगी यकीनन अपने लहजां बदल करके देखो तुमको भी प्यार हो जाएगा तुम तुमको भी प्यार हो जाएगा तुम दो कदम साथ चल करके देखो तुमको भी प्यार हो जाएगा तुम दो कदम साथ चल करके देखो तुमको राहत मिलेगी यकीनन बहुत बहुत शुक्या आपने मेरे मकते की लाज रखी और मैं एक शेर आप तक पहुचाती हो सारी दुनिया बड़ी बेवफा है प्यार तुमको इसे इसे हुआ है सारी दुनिया बड़ी बेवफा है प्यार तुम को इसे से हुआ है दूर से ये बहुत ही हसी है इसको घर से निकल कर कर देखो दूर से ये बहुत ही हसी है इसको घर से निकल कर तु देखो तुम को जी बहुत बहुत शुक्रिया मैं रश्के को इको बढ़ा दीजे भई सब देखे तयार है सब सुनने के लिए अच्छा एक बार जोड़ दार ताली मुझे बजा के दिखाए कि आप लोग खुरना चाहते हैं आप मैं चार मिस्रे बिलकुर पढ़ती हूँ इनके हावाले से मेरा बहुत पुराना है चार मिस्रे हाला कि बहुत काम किया था नौजवानों पर मैं पढ़ती हूँ मैं आओ मेरे करीबा दर बदर यूना ठोके रेखा आओ मेरे करीबा दर बदर यूना ठोके रेखा जिन्दगी जिन्दगी बनादोंगे जिन्दगी जिन्दगी बनादोंगे मेरी सांसों में तुम समाजा बहुत बहुत शुक्रिया आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं बहुत अच्छा लग रहा है जी बहुत अच्छा लग रहा है आप लोग बहुत अच्छा सुन रहा है लोग हमें लगता है मंसुर भाई ने रिस्वत पगया तो नहीं दिया कि आप लोग अच्छा सुना देखें ये लोग आपके लिए कितनी देर से इंतिजार कर रहे हैं तो एक बाद धूरदार तालिया मज़ए देखें तो कब से लोग इंतिजार करना जी बहुत बहुत शु मुझी भाई मुझी भाई मुझी भाई कैसा लग रहा आपको दरवंगा में आके मैं पढ़ती हूं कितनी चाहत है मुझे से मेरे हम नशी कितनी चाहत है मुझे से मेरे हम नशी तूने मुझे को बताया मज़ा गया कितनी चाहत हैं मुझे से मेरे हम नशी तूने मुझे को बताया मजा आ गया चांदनी की गसल को भरी मसमों में तूने सब को सुनाया मजा आ गया कितनी चाहत है मुझे से मेरे हम नशी तूने मुझे को बताया मजा आ गया बहुत-बहुत शुक्रिया शेयर मुलाज़ा फर्माएं क्टले के दिरूजुने के अचया कुछ कि प्रिजिवा न कॉछिए भी के फिर्शाना चुछिए। क्वेड यार्म न तो मोच्स पिढ़े क्वेड भी व्यार क्वेड लिए बेहोश थे फिर तो ऐसा हुआ मेरे प्यारे पिया तूने मुझे को जगाया मज़ा आ गया कितनी चाहत है मुझे से मेरे हम नर्शी तूने मुझे को बताया मज़ा आ गया अच्छा पीछे से लोग करें कि एक बार फिर से पढ़ दीजिये शंकर भाई मैं इनको बताओ कि इन्हें पहरी बार में अगर समझ में नहीं आ तो क्या गारंटी कि दूसरी बार समझ में आ जाएगा कितनी चाहत है मुझे से मेरे हम नशी तूने मुझे को बताया मज़ा आ गया याद रखना तू मुझे को सताना नहें चोड़कर रास्ते में तू जाना नहें याद रखना तू मुझे को सताना नहें छोड़कर रास्ते में तू जाना नहें सुनके इस बात को फिर भरी रात को तूने मुझे को हसाया मजा आ गया कितनी चाहत है मुझे से मेरे हमनर्शी तूने मुझे को बताया मजा आ गया बहुत बहुत शुक्रिया आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं अल्लह आपको सलामत रखे आयो मैं गीत आप तक पहुचाती हूँ जी मैं गीत पड़ती हूँ हमें तो समझ में ही निया रहा है आप लोग क्या बोल रहे हैं मुझे लिख के बताईए मुझे क्या पढ़ना है मैं गीत पड़ती हूँ तू बात मेरी अब मान भीजा तू बात मेरी अब मान भीजा तू बात मेरी अब मान भीजा कहती हो तुझे मैं प्यार से तू बात मेरी अब मान भीजा तू बात मेरी अब मान भीजा कहती हो तुझे मैं प्यार से प्यार से बच कर तू रहना दीवाने मेरी पायल की जनकार से बहुत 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 शुक्रिया बंद मुलाजा फर्माया है मुझे जो जी भरके देखेगा वो इश्क की आगों में जलता है बंगाल का जादू भूल गया मेरा जादू जिस पे चलता है मुझे जो जी भरके देखेगा वो इश्क की आग में जलता है बंगा लग जादू भूल गया मेरा जादू जिस पे चलता है मर जाएगा बाह मर जाएगा तूं कट जाएगा मर जाएगा तूं कट जाएगा मेरे जल्फों की तन्वार से बजगर तू रहना तीवाले मेरी पायल की जनाकार से बहुत बहुत शुक्या आखरी बंद में आप तक पहुचाते हूँ शंकर भाई जी जी अरे इस तरह से करने से इंकम प्रेक्स का छापा पड़ जाएगा भाई मेरा कंगना एक करोड का है मेरी बिंदिया लाखों वाली है मेरा कंगना एक करोड का है मेरी बिंदिया लाखों वाली है अब इसका बिल नहीं आया है मेरे कान में ये जो बाली है तू मुझसे तू मुझसे तू मुझसे नहीं बच पाएगा तू मुझसे नहीं बच पाएगा बच जाएगा सरकार से बच कर तू रहना दीवाने मेरे पायल की जनाकार से और ना और ना चलिए चांदनी सबनम फिर एक बच जोरदार तालियां बचाईए जोरदार तालियां वाह लेकिन आप उसी तरह से फिर तशीफ रखें बैठ जाएगा बहुत अच्छा आप सुन रहे हैं बहुत अच्छा जितना अच्छा चांदनी पढ़ रही हैं उतना अच्छा अप सुन रहे हम आपको मुबारक बाद एक बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छा सुन रहे हैं यहां सामने से एक सहाब बोल रहे है कि कितनी वह मज़ा आ गया वाला दुबारा सुना दीजिए जी मैं गीत गीत आप तक पहुचाती हूं आज का मौसम कितना सुहाना लगता है आज का मौसम कितना सुहाना लगता है आज का मौसम कितना सुहाना लगता है तेरा नाना मुझो को बहाना लगता है तेरा नाना मुझो को बहाना लगता है कौल मुझे दिनारा को वपागा करता है कौल मुझे दिनारा को वपागा करता है मुझे को तो दिल उसका दिवाना लगता है मुझे को तो दिल उसका लगता है बहुत बहुत शुक्या आये मैं एक गीत और आप तक पहुचाती हो मेरे बड़े भाई मेरा छोटा भाई बहुत अच्छी फर्माईश मैं भी वही चाह रही थी कि जाते जाते कुछ ऐसा पढ़के जाओं ताकि लोगों को लगे कि मशूर भाई ने जो ये मुशारा कराया इसका भी एक मतलब है जाते जाते इसमें से एक सीख भी गई है आये मैं मैं वह गीत पढ़ती हो फिर सीदे सीदे वह नजम पढ़ती हो इक बार पन घट पर फकत इक बार पन घट पर फकत इक बार पन घट पर जमसे भाई मैं पढ़ती हूँ एक बार पन घट पर फकत तू मुझसे मिलने आ जाना दिल दोर पन घट पर एक बार पन घट पर फकत एक बार पन घट पर फकत बहुत बहुत शुक्या माईक भी बहुत अच्छा हो गया है मैं पढ़ती हूँ तेरी खातिर मैं सजती हूँ तेरी खातिर मैं सजती हूँ बस एक मजबूरी है मेरे जमाने से मैं डरती हूँ महुपत हम को करना है महुपत हम को करना है वही दो चार पन घट पर मुझे लगता है दरभंगा में बहुत पन घट है क्या और यहां बहुत सारी राधायें भी हैं मुझे लगता है बहुत अच्छा लग रहा है मैं सुनक मैं और एक बंद आप तक पहुचाती हों किसी से कुछ न बताएंगे चलो बगिया में जाएंगे किसी से कुछ न बताएंगे चलो बगिया में जाएंगे अगर खाहिश हो तुमारी तो चलो जरने में नहाएंगे किसी से कुछ न बताएंगे चलो बग्या में जाएंगे अगर खाहिश हो दुमारी तो चलो जरने में नहाएंगे शरारत हम को करना है वही दो जोर पनगट पर इक बार पनगट पर फकर इक बार पनगट पर फकर इक बार पनगट पर जी बहुत बहुत शुक्या आप लोग बहुत अच्छा सुन रहे हैं स्टेज वाले मैं इनसे भी चाहती हूँ कि आप लोग भी जरसा जूड़ जाएं सब लोग जुड़े हुए हैं आईये मैं एक गीत सुनाती हूँ घोचपूरी गीत हाँ देखिये तो एक बार जोरदार तालियां बजाएं जोरदार तालियां हाँ मिस्काल वाला भूल गए हम याद नहीं है मुझे पता ही नहीं था आप लोग कितना अच्छा सुनेंगे जी मैं गीत पढ़ते हूँ सुन ले ऐ मेरे प्यारे सनम सुन ले ऐ मेरे प्यारे सनम सुन ले ऐ मेरे प्यारे सनम सुन ले ऐ मेरे बोले सनम सुन ले ऐ मेरे जिदी सनम याद में मेरे कर ना आखे तुनम सुन ले ऐ मेरे प्यारे सनम बहुत बहुत शुक्रिया मुझे भोच पूरी अच्छा मैं भोच पूरी पूरी हो जली एक बाद मुझे ताली बजा की इजाजत दे कि में भोच पूरी पूरी आए घर मोरे सावरिया बडानीक लागिला अच्छा यह सामने जो सब अंकल जी बैठे हुए बहुत अच्छा मतलब इन्हें महसूस हो रहा है मैं पढ़ती हो आए घर मोरे सावरिया बड़ा नीक लागे ला आए घर मोरे सावरिया बड़ा नीक लागे ला बड़ा नीक लागे ला आए घर मोरे सावरिया बड़ा नीक लागे ला संग मा साजन बैठे के करी हैं मेठे मेठे बतिया बहुत सुंदर लगी हैं अब तो जीवन की हर रतिया संग मा साजन बैठे के करी हैं मेठे मेठे बतिया बहुत सुंदर लगी हैं अब तो जीवन की हर रतिया हस हस साजन मोह बतिया हो हस हस साजन मोह बतिया बेठे सारी बतिया उतरे अंग ना जब उजरिया बड़ा नीक लागे ला आए घर मोरे सावरिया बड़ा नीक लागे ला बहुत बहुत शुक्रिया और मैं एक बंद आप तक पहुचाती हो भुरहन से तैयारी कर है साथ मले के जई हैं बोरहन से तैयारी कर है साथ मले के जई हैं कंघा चोटी चूडी पॉडर सब हम का दिलवई है भुरहन से तैयारी करी है साथ मले के जई हैं कंघा चोटी चूडी पॉडर सब हम का दिलवई है खईबे हम तो चाट बता सा हो साजन जूल जूलै एगुंबै संगय जब बजरिया बड़ा नीक लागे ला आए घर मोरे सावरिया बड़ा नीक लागे ला आए घर मोरे सावरिया बड़ा नीक लागे ला और एक बंद और तो की बहुत सारी फर्माईशे मैं पढ़ती हूँ कपलन के भंडार में जई बै जब छच्छा सोट दिलई है कपलन के भंडार में जई बै जब छच्छा सोट दिलई है फोटो घरमा बैट की संगे फोटो भी खिचवई है क्या बात है कपड़न के भंडार में जैबय जब छच्छा सूट दिलई है फोटो घरमा बैठ के संगय फोटो भी खिचवई है सरकस और सलीमा काला सरकस और सलीमा काला जादू भी दिख लई है नची है मेलन के बंडरिया बड़ा निक लागे ला आए घर मोरे सावरिया बड़ा निक लागे ला बहुत बहुत शुक्या जिस बात को कहने के लिए ये पूरा गीर कहा गया है मैं वो आखरी बंद पढ़के अपने जगहा लेती हूँ जब साजन पर देश रहे तब कतहू निक न लागे एक जगहा न लागे जियरा इधर उधर बस भागे दिल मोरा जब दूआ करे तो बस साजन का मागे उनकर आवए जब खबरिया बढ़ा निक लागे ला आए घर मोरे साजन बढ़ा निक लागे ला बहुत बहुत शुक्रिया जी आप लोग सुनना चाहते हैं मैं एक बात बताओं आप लोग अभी तक बहुत अच्छा सुन रहे थे मैं सिर्फ और सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि बिहार में दरवंदा के लोग मुशारा अगर सुनना जानते हैं तो उसकी इज़त भी करना जानते हैं आभी तक मैंने आपको जितना भी शेयर जितना भी कलाम सुनाया वो आपके दिलों तक पहुँच रहा था मैं एक नज़्व सुनाऊंगी जो आपके रूह तक पहुँचेगा आप सभी लोगों ने मुहबत की होगी लेकिन एक ऐसी मुहबत है जिस मुहबत का नाम है मा उस मुहबत का नाम है मा अगर आप मुझे इजाज़़ दे तो मैं वो नज़्म पढ़ो मेरे बहुत सारे भुजुर्व बैठे हुए हैं नाराज भी हुए होंगे शायद कि कैसा मतलब अगर मुझे बताएं तो मैं वो नजम पढ़ू नहीं तो फिर मैं अपने जगहां लेती हूँ मेरा काम तो हो गया मुझे जितना पढ़ना था बहुत बहुत शुक्रिया मैं वो नजम पढ़ती हूँ आप मुझे तालिया ना बजाईएगा लेकिन खामोशी से सुनियेगा मुझे रखेगा कि आप मेरी नजम वहीं से काम्याब हो जाएगी मैं पढ़ती हूँ हर सुकू अपून दिल को मिले मा के आचल के साए तले मेरे नजवान भाई आप लोग अगर मुझे बास सुन रहे थे तो मा की भी बास सुनेंगे मैं पढ़ती हूँ हर सुकू अपून दिल को मिले मा के आचल के साए तले मा की खिद्मत करो उसकी इज़त करो रूठ जाए अगर उसकी मिन्नत करो मा की खिद्मत करो उसकी इज़त करो रूठ जाए अगर उसकी मिन्नत करो जो भी मामा करे उससे नफूरत करो हुक्म मा जो करे उसको मानो सदा खुल दो है मा के कद्मों तले हर सुकू अपने दिल को मिले मा की आँ चल के साए तले हर सुकू अपने दिल को मिले मा की आँ चल के साए तले